हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मैं हिमांशु स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में बांकेलाल सीरीज की अगली कॉमिक्स बांकेलाल और कोढ़ी राजा। विशालगढ़ की खोज में चलते चलते विक्रम सिंह उस दिन थककर हो गए चूर। ओ बांकेलाल, अब तो और नहीं चला जाता, कुछ देर विश्राम कर लें तब आगे बढ़ेंगे। हाँ हाँ क्यों नहीं महाराज, वृक्ष की शाख पर विश्राम कर रहा हुआ भयानक अजगर इसी पल की तो प्रतीक्षा में है। <laughs> चलो बला टलेगी। लेकिन नीचे लेटते ही विक्रम सिंह की निगाहें जैसे कि ऊपर को उठी। जग्गू नाम है मेरा, मैं वो बला हूं जो अपने पेट में भी शिकार को विश्राम का अवसर नहीं देता। <laughs> बांकेलाल, अजगर। बांकेलाल, मैं सोच रहा हूं कि थोड़ा और चलकर विश्राम के लिए किसी मनोरम स्थल की खोज की जाए। तुम्हारा क्या विचार है? काश ये विचार आपको और थोड़ी देर बाद आता महाराज। अभी थोड़ा ही आगे बढ़े थे दोनों की। क्या? अरे बांकेलाल ठहरो, वो देखो हाथी। ये मोटा तो ऐसे कह रहा है कि जैसे मैंने पहले कभी भी हाथी ही नहीं देखा। बांकेलाल, हाथी का पांव किसी शिकारी के शिकंजे में फंस गया है, हमें इसे स्वतंत्र कराने में इसकी मदद करनी चाहिए। हाँ भाई हाँ, मदद करो, पर जल्द करो, कहीं मुझे गुस्सा आ गया तो खामा का सूंड ऊंड मार दूंगा। ठहरिए महाराज, कहीं ऐसा ना हो कि इसे स्वतंत्र करके हम खुद किसी संकट में फंस जाएं। नहीं बांकेलाल, बल्कि हो सकता है कि इस भलाई का बदला हमें किसी भलाई से ही मिले। घबराना नहीं गजराज, हम तुम्हें अभी इस कैद से मुक्त करते हैं। और महाराज, मैं उधर मैं इधर उधर नजर रखता हूँ ताकि कहीं शिकारी इधर ना आ निकले। मैं सब समझता हूँ बच्चू बांकेलाल, शिकारी का तो बहाना है, इसे डर है कहीं मैं इसे कुचल ना डालूं। मैंने भी अपने बाल धूप में यूं ही सफेद नहीं किए। वाह, खुल गया शिकंजा। जल्दी कीजिए महाराज, कहीं शिकारी ना आ जाए। गजराज, अब तुम स्वतंत्र हो, मगर अब ऐसे किसी शिकंजे से सावधान रहना। हम भोले भाले वन्य प्राणी लाख सावधानी के बावजूद भी इन शिकंजों में फंस ही जाते हैं। फिर भी ਤੁਹਾਡਾ बहुत बहुत धन्यवाद बादशाह, ਤੁਹਾਡਾ मतलब तुम्हारा। और जाते जाते हाथी शैतानी कर ही गया। हटके भाई हटके, जंगल के राजा की सवारी आई है। <laughs> आ छपाक। इन मानवों का भी कोई दीन ईमान नहीं है, हर कहीं स्नान के लिए कूद पड़ते हैं। अब देखो भला ये भी कोई जगह है स्नान की। टर टर घड़। अरे बांकेलाल, तुम वहां कैसे पहुंच गए? लेकिन इससे पहले कि बांकेलाल विक्रम सिंह की बात का कोई जवाब दे पाता, वहां गूंज उठा एक खौफनाक, भयानक, डरावना, रोमांचक, सनसनीखेज, रोंगटे खड़े कर देने, झुरझुरी मचा देने और थरथरा देने वाला एक खतरनाक अट्टहास। बांकेलाल, ये कौन हंस रहा है? जरूर कोई राक्षसी होगा महाराज।
को कलाची पाकी जिम्मा रात आई रे, जो आगे पीछे देखे उसकी शामत आई रे। अरे बाप रे, ये तो सचमुच राक्षस है। मुझे पता है महाराज, ऐसे भयानक ठहाके राक्षसों के मुँह से ही निकलते हैं। आ गया ना राक्षस। ओ, शिकंजा टूटा पड़ा है, इसका मतलब मेरे शिकार हाथी को भगाने में तुम दोनों ने ही मदद की है। मर गए। तो वो हाथी इस भयानक राक्षस का शिकार था। म, मगर राक्षसी, हमें क्या पता था कि वो शिकंजा आपने वहाँ लगा रखा है। विक्रम सिंह को ताव आ गया। बाकेलाल, शिकंजा चाहे जिस किसी ने भी लगाया हो, उसका उद्देश्य जीव हत्या ही था और मैं अपने नेत्रों के सामने ये जुल्म होता नहीं देख सकता। और अब जब ये राक्षस हमें कच्चा ही चबा जाएगा तो ना नेत्र रहेंगे ना जुल्म देख पाओगे मुच्छड़। भागने का रास्ता किधर है? के क्या? के क्या मतलब क्या कहा? राक्षस ने क्रोध में भरकर थाम ली विक्रम सिंह की गिच्ची। आओ! हे हे हे। एक हाथी से बच गया तो कोई गम नहीं, दूसरा तो बिना शिकंजा लगाई हाथ आ गया। वार वार कीजिए महाराज। गिच्ची मतलब गर्दन। भाग बेटा बाके, पर जल्दी भाग। आज तेरा ही को कलाची पाकी करूँगा। <laughs> भाई पाठकों, मेरी आपसे कुट्टी है, क्योंकि आप कहानी पढ़ते हुए मेरी हँसी को भयानक ढंग से हंसकर नहीं पढ़ते, जबकि मैं कितने भयानक ढंग से हंसता हूँ। इधर विक्रम सिंह ने आओ देखा ना ताओ तलवार का वार कर ही डाला राक्षस के पेट पर। खचा! पापी, मैं तेरे जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दूँगा। ओह, तलवार मुड़ गई। <laughs> गुलगुली मत कर मोटे, बहुत मारूँगा। <laughs> भाई पाठको, यहाँ मेरी आपसे अब्बा, क्योंकि मैं यहाँ क्योंकि यहाँ मैं भयानक ढंग से नहीं हंस रहा। इधर बाकेलाल जैसे ही मुड़ने को हुआ, तू कहाँ जाता है बाकेलाल? नाश्ते के लिए तो तू भी बुरा नहीं। मेरा प्यारा बाकेलाल मर गए। मोटे देख लिया ना भलाई का कैसा बदला मिल रहा है। आह! तुम दोनों ने मेरा शिकार भगाया, इसलिए मेरी तुम दोनों से कुट्टी और मेरी जिससे कुट्टी हो जाती है मैं उसे देव हूँ अपनी दाढ़ी में। चल मोटे, पहले तेरे, तेरा को कलाची पाकी कर दूँ। ई मोटे हाथी को खाने के बाद ये मुझे भी अपनी दाढ़ में दबा लेगा। लेकिन इससे पहले मैं इसकी नाक में तिनका कर दूँ। और बाकेलाल की उस हरकत के साथ ही राक्षस को आई बड़ी भयानक चीख। आछू! वाह बाकेलाल, जहाँ तलवार न चली वहाँ तिनके ने काम किया। इसी को कहते हैं डूबते को तिनके का सहारा। भागो महाराज, ठहरो, रुक जाओ, मेरी तुमसे अब्बा, अब मैं तुम्हें खाऊँगा नहीं, निगलूँगा। हे हे हे। पाठको, मेरी आपसे अब्बा ही है, क्योंकि यहाँ मैं मनी मन में हंस रहा हूँ। हे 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 हे। लेकिन बाकेलाल विक्रम सिंह तो फिर उसके हाथ न लगे। बाकेलाल, तुम कहो तो मैं इससे युद्ध करके, ओ हाथी भी गया और अब मानव शिकार भी भाग गए। अब तेरा क्या होगा कालिया?
अपने से ताकतवर के साथ युद्ध के लिए दिमाग की आवश्यकता होती है महाराज। वो इधर ही आ रहा है। और अचानक विक्रम सिंह और बांकेलाल की निगाहें उस तरफ़ उठ गईं। अरे बांकेलाल, वो देखो, ये उस राक्षस के हाथों निरपराधी मारा जाएगा। आप उसको बचाने की तो आप उसको बचाने की तो नहीं सोच रहे महाराज? और फिर वही हुआ जिस बात का भय था। हा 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 हा। को कलाची पाकी जिम्मा रात आई रे, जो आगे पीछे देखे उसकी शामत आई रे। हा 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 हा। भाई पाठकों हाँ समझ गए ना। <laughs> मेरे साथ रहोगे तो ऐसे ही ऐश करोगे मतलब समझदार बनोगे। <laughs> मेरी आपसे अब्बा है। क्योंकि कुट्टी तो मैं अपने शिकार के साथ ही करता हूँ, और इस बार जिसे मैं सौ चने सोचने समझने का भी अवसर न दूँगा और इसका गोल गप्पा बनाकर गप्प कर जाऊँगा। <laughs> राक्षस ने दबोच लिया था उस युवक को और उसी दूसरे ही पल गप, इसका तो अब हो जाएगा को कलाची पाकी। इधर भय व आश्चर्य के मिश्रित भाव लिए फैली थी बाकेलाल विक्रम सिंह की आँखें। बाकेलाल, आखिर मारा गया ना वो निर्दोष? किंतु महाराज, इस समय हमारे पास कोई शस्त्र भी तो नहीं है, वरना मैं इस राक्षस को अवश्य मार डालता। मगर बेचारे तब भी क्या जानते थे कि किस मुसीबत में फंसने वाले हैं। ठक ठक। <laughs> मैं हूँ पंगु कटफोड़वा। काठ को फोड़कर भीतर घुसे बैठे कीड़े होते हैं मेरा शिकार। इधर डकार भी न ले पाया था राक्षस की। आ, मर गया। इसे एकाएक हो गया गया बाकेलाल। वही तो मैं भी देख रहा हूँ महाराज। तड़प कर भूमि पर गिर गया राक्षस। या ये कोई है मुझे बचाओ मेरे पेट में भयानक दर्द हो रहा है। बाकी हमें उसकी मदद करनी चाहिए। हाँ ताकि वो ठीक होकर हमारी कोकलाची पाकी कर दे। तुझे कब अकल आएगी रे मुच्छड़? तभी वह हैरत अंगेज दृश्य प्रस्तुत हुआ। फट फट फटाक। अयो मेरा पेट फट रहा ये भूल से मैं क्या खा गया? बाकेलाल उस राक्षस का पेट फटने वाला है। पेट नहीं महाराज, उसके पापों का घड़ा भर चुका है और अब वही फूटने वाला है ताकि इसका अंत हो जाए। ठक ठक। और तभी फटाक से फट गया राक्षस का पेट। फटाक। हा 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 हा। मुझे भला कौन मार सकता है? अरे मगर मेरी एक टांग। ओह, लगता है वह इस राक्षस के पेट में ही रह गई है। गहरे आश्चर्य के सागर में गोते लगाते हुए सभी दृश्य देख रहे थे बाकेलाल और विक्रम सिंह। हाँ ये रही। उफ, बाकेलाल, ये कैसा चमत्कार देख रही है मेरी आँखें? मेरी तो बुद्धि चकरा रही है मोटे। मेरा मतलब महाराज, मुझे तो ये आदमी कोई प्रेत दिखता है। इधर उस युवक ने झाड़ी से तोड़ तोड़ा एक बड़ा कांटा और एक मज़बूत घास को बनाया धागा। फिर पहले अपनी टांग सिल लूँ ताकि मुझे एक टांग पर चलकर न जाना पड़े। अब ठीक है, इस राक्षस की मृत्यु मेरे हाथों लिखी थी जो ये मेरे से टकरा गया। और इधर कटफोड़वा के उस वार से बचाओ! छोड़ छोड़ दे मुझे निर्लजा। आ!
ये दोनों तो वृक्ष पर बैठे थे, नीचे कैसे गिर पड़े? खैर अपन को क्या चलूँ देखूँ कोई रसीले कीड़ों वाली हरी डाली। धम धम। ओ, ये दो माना पेड़ पर उगे हुए थे क्या, जो पके आम की तरह नीचे टपक पड़े? आ महाराज, जल्दी उठकर भागिए, वरना फिर कोई मुसीबत टूट पड़ेगी। लेकिन भारी किस्मत। ओ मेरा प्यारा बाकीलाल, आ मेरा पाँव शिकंजे में फंस गया महाराज। बाकीलाल के निकट आ गया वह युवक और, घबराओ नहीं बाकीलाल, मैं तुम्हारा पाँव अभी शिकंजे में से बाहर निकाल देता हूँ। नहीं उफ, आज तो संकट पर संकट आ रहे हैं। लो बाकीलाल, मैंने तुम्हारा पाँव शिकंजे की पकड़ से मुक्त कर दिया, मगर तुम हो कौन? शुक्र है खतरा दिखने पर अब मैं भाग तो सकता हूँ। उस रहस्यमय युवक ने परिचय देते हुए कहा, मेरा नाम है प्रताप सिंह और तुम दोनों शायद मुझे देखकर भयभीत हो रहे हो। नहीं, हम तुम्हें देखकर भयभीत नहीं हो रहे हैं प्रताप सिंह, बल्कि आश्चर्यचकित जरूर हो रहे हैं। क्यों बाकेलाल? ज, जी हाँ महाराज, भय किस चिड़िया का नाम है ये तो हमें पता ही नहीं। <laughs> ओह, शायद तुमने मुझे अपनी कटी हुई टांग सिलते हुए देख लिया है। हाँ, क्या तुम्हें पीड़ा नहीं हुई? और राक्षस द्वारा निगल लिए जाने पर भी तुम बचकर बाहर कैसे निकल आए? वो इसलिए क्योंकि मैंने अमरता की दवा पी पी हुई है। मेरे मरने के बाद मेरा शरीर नहीं मरेगा। वाह, वह दवा तो सचमुच बड़ी अनोखी है महाराज, जिसे पीने के बाद कोई मरकर भी जिंदा रहे, यानी जिंदा मुर्दा। हाँ, अगर तुम भी उस दवा को पीकर अमर बनना चाहते हो तो आगे आओ मेरे साथ, मैं तुम्हें लेकर चलता हूं अपनी देवी आम्रपाली के पास। चलिए महाराज, विशालगढ़ की खोज करते हुए फिर हमें किसी वन्य प्राणी से भी अपने प्राणों को कोई खतरा नहीं रह जाएगा। शीघ्र ही प्रताप सिंह ने दोनों के साथ उस किले में प्रवेश किया। चले आओ बाकीलाल। शीघ्र ही। देवी आम्रपाली, ये दोनों भी अमरता की दवा पीना चाहते हैं। ओह, अवश्य तुम्हें वह दवा अवश्य मिलेगी। तभी नहीं, वह दवा मत पीना, वरना एक दिन तुम्हारा हश्र भी मेरे समान हो जाएगा। मैं पांच सौ वर्षों से मृत्यु की चाहत में यहाँ भटक रही हूँ। मैं जिंदगी से तंग आ चुकी हूँ। मेरी नस नस में बुढ़ापा उतर चुका है, मगर मुझे मृत्यु नहीं आ सकती, क्योंकि मैंने भी दवा पीने की गलती की थी। भाग जाओ, चले जाओ यहाँ से, हा हा हा, वरना पछताना होगा। प्रताप सिंह, इसे यहाँ से ले जाओ। ओह, मैं तेरा खून पी जाऊंगी चुड़ैल। प्रताप सिंह बुढ़िया को खींचता हुआ ले गया। बाकेलाल, ये जगह ठीक नहीं है, यहाँ से भाग चलो। मैं भी वही सोच रहा हूँ महाराज, क्योंकि ये बुढ़िया सच कह रही है। हम पैदा हुए हैं तो हमें मृत्यु भी अवश्य आनी चाहिए, अन्यथा एक समय हमें अपनी जिंदगी से घृणा होने लगेगी। मैं तो यहाँ फिर कभी आकर भी दवा पी लूंगा, मगर दवा मुच्छड़ ने भी पी ली तो फिर विशालगढ़ के राजा बनने के सपने का क्या होगा? जबकि उन्हें वहां से फरार होते देख देवी आम्रपाली चीख पड़ी, दरबान, रोको मेहमानों को, यहां आने के बाद कोई दवा पिए बिना बाहर नहीं जा सकता। बाकीलाल तथा विक्रम ने भी दीवारों पर से झपट लिए हुए भाले, बाकीलाल आक्रमण, खचाक!
तुम्हारे आक्रमण का हमारी सेहत पर कोई असर नहीं होगा, क्योंकि हम दोनों तो अमर हैं। अगर तुमने भागने की चेष्टा की तो मैं अपनी खोपड़ी तोड़कर तुम पर दे मारूँगा। <laughs> बांकेलाल, महाराज! और तब विक्रम सिंह और बांकेलाल ने आँखों आँखों में किया एक गुप्त संकेत और दूसरे ही पल, भागो! अरे ओ! इस प्रकार दोनों उस किले से निकल गए। मैं तुम्हारे पीछे ही हूँ, महाराज। आप मेरे पीछे रहिएगा, कहीं राह भटक गए तो खामा ही कोई शेर, चीता या लकड़बग्गा आपको अपना भोजन बनाना डालेगा। मैं तुम्हारे पीछे ही हूँ बांकेलाल, तुम रुकना नहीं। अब तीर चले या तलवार पहले विक्रम को लगेगा, क्योंकि वो मेरी ढाल बनकर मेरे पीछे दौड़ रहा है। फिर दोनों ने एक सुरक्षित स्थान पर पहुंचकर ही दम लिया। रुक जाओ बांकेलाल, अब खतरा कहीं दिखाई नहीं पड़ रहा। अरे, ये अभी तक ज़िंदा है। मैं तो समझ रहा था कि मेरे पीछे भागते भागते इसका दम निकल गया होगा और पीछे कहीं छूट गई होगी इसकी लाश। और तभी चौक पड़े विक्रम सिंह। अरे ये क्या है? विशालगढ़? अगले ही पर प्रसन्नता से उनकी बातें खिल उठी। विशालगढ़, बांकेलाल, विशालगढ़। हाँ बाक, विशालगढ़? हाँ बांकेलाल, ये देखो। विशालगढ़ या तो उत्तर की ओर है या दक्षिण की ओर, या पूरब की ओर या पश्चिम की ओर। क्यों महाराज? <laughs> गुड़। उफ, ना जाने के शैतान ने दिशा निर्देशक तोड़ डाला है। अब कैसे पता चले कि विशालगढ़ किस ओर है? आप परेशान मत हो महाराज, जैसे हम विशालगढ़ के इस दिशा निर्देश तक आ पहुँचे हैं, उसी प्रकार विशालगढ़ भी पहुँच जाएँगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं बांकेलाल और कोढ़ी राजा के दूसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।